नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं केबी और केबी परिवार में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम भारत के भूगोल के अंतर्गत भारत के प्रमुख बंदरगाहों के बारे में बात करेंगे। तो भारत के भूगोल के अंतर्गत अगर आपने मेरे भारत के भूगोल के वीडियो नहीं देखे हैं तो आप लोग यूट्यूब में सर्च कर सकते हैं इंडियन ज्योग्राफी बाय केबी, और वहां पर जो सबसे पहला आएगा एक प्लेलिस्ट होगी, उसमें आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे और वहां से जा करके आप सारे वीडियो को देख सकते हैं। उन वीडियो में आपको प्रश्नों की सीरीज भी मिलेगी, जहां पर जा करके आप प्रश्नों को भी सॉल्व कर सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो अगर आपको नहीं पसंद आता है तो वीडियो को डिसलाइक करके हमें ज़रूर बताएं कि वीडियो को आपने डिसलाइक क्यों किया है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप अपने दोस्तों के साथ में भी इसे शेयर कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग बात करेंगे बंदरगाह के बारे में। तो बंदरगाह, पोर्ट या हार्बर या पत्तन क्या होता है, इसके बारे में आपको पता होगा कि उन देशों के जिनके पास समुद्री सीमाएं होती हैं, वह लोग दूसरे देशों से चीज़ों को आयात करने के लिए या निर्यात करने के लिए पोर्ट को डेवलप करते हैं। अब पोर्ट की अगर हम बात कर रहे हैं तो सबसे पहले जान लेते हैं कि आखिर में इस टॉपिक से किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। तो अगर हम भारत के बंदरगाहों की बात करें तो सबसे जो पहले टाइप का प्रश्न होता है उसमें आपसे डायरेक्टली पूछा जाएगा कि यह पोर्ट किस राज्य में स्थित है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, पूछा जा रहा है आपसे कि जो पारादीप बंदरगाह है वह कहाँ पर स्थित है। इसके अलावा जो इस टॉपिक से सेकंड टाइप का क्वेश्चन होता है वह इस प्रकार का होता है, जिसमें आपसे पूछा जाएगा कि कौन सा हमारा प्राकृतिक बंदरगाह है या कौन सा हमारा प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है, यानी कि कृत्रिम बंदरगाह है। और इसके अलावा जो इसमें तीसरे टाइप का क्वेश्चन होता है उसमें आपको मिलाना होता है, यानी कि सुमेलित करना होता है कि कौन से बंदरगाह की प्रॉपर्टी कौन सी है या कौन सा हमारा बंदरगाह किस राज्य में स्थित है। तो मुख्य रूप से इस टॉपिक से तीन प्रकार के प्रश्न बनते हैं और हम लोग कोशिश करेंगे कि इसी प्रकार से हम लोग इस टॉपिक को समझें कि जिससे अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है इनमें से किसी भी प्रकार का, तो आप आसानी के साथ में उसका उत्तर दे पाएँ। तो चलिए, हमने बात की है प्राकृतिक बंदरगाहों के बारे में और हमने बात की कृत्रिम बंदरगाह के बारे में। तो आइए थोड़ा सा पहले इनको समझ लेते हैं। प्राकृतिक बंदरगाह की बात करें तो वह बंदरगाह जो लगभग नेचुरल होते हैं। नेचुरल होने का मतलब, प्राकृतिक होने का मतलब है कि इस प्रकार से तटों पर विशेषताएं पाई जाती हैं जिससे आसानी के साथ में वहां से जहाज़ों का आवागमन सुनिश्चित हो सके, तो उन्हें हम लोग प्राकृतिक बंदरगाहों की श्रेणी में रखते हैं। इसी प्रकार से अगर हम बात करते हैं कृत्रिम बंदरगाह की, तो कृत्रिम बंदरगाह को मुख्य रूप से डेवलप किया जाता है, यानी कि मानव के द्वारा आयात निर्यात को और ज़्यादा अच्छी तरीके से करने के लिए हम लोग कृत्रिम बंदरगाह को निर्मित करते हैं। प्राकृतिक बंदरगाहों पे क्या होता है कि वहाँ पर जो सीमाएं होती हैं तटों की, कुछ इस प्रकार से कटी छटी होती हैं, क्योंकि अगर सीमाएं कटी छटी होंगी तो वहाँ पर जो समुद्र से आने वाली लहरें हैं उनका प्रभाव कम होगा। साथ ही साथ तटों के पास गहराई भी पर्याप्त होनी चाहिए, जिससे हमारे जो बड़े जहाज हैं वे आसानी के साथ में बंदरगाह तक पहुंच सकें। तो ये हमारे हो गए प्राकृतिक बंदरगाह और कृत्रिम बंदरगाह।
अब अगर हम भारत के दृष्टिकोण से बात करें तो ये है हमारा प्यारा भारत। भारत की अगर हम बात करें तो हमने आपको बताया था कि भारत के पास में कुल मिलाकर के पचहत्तर सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर की तटरेखा है, यानी कि भारत के पास एक एडवांटेज मिला हुआ है कि यह आयात निर्यात को बहुत ही अच्छे ढंग से कर सके। तो यहाँ पर हम तटीय प्रदेशों के बारे में अगर बात करें तो गुजरात हमारा हो गया जिसके पास सबसे लंबी तटरेखा है, उसके बाद में महाराष्ट्र, फिर छोटा सा यहाँ पर आपको गोवा मिलेगा, नीचे आपको कर्नाटक दिखेगा, फिर हमारा होगा केरल, केरल के बाद में तमिलनाडु, पुनः आपको आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के बाद में उड़ीसा और इसके बाद में हमारा हुआ पश्चिम बंगाल। तो इस प्रकार से हमारे नौ राज्य ऐसे हैं जो डायरेक्टली तटों से जुड़े हुए हैं मुख्य भूमि पर। इसके अलावा आपको चार केंद्र शासित प्रदेश भी मिलेंगे, जैसे कि यहाँ पर अंडमान हो गया, यहाँ पर लक्षद्वीप दिखाई देगा, गुजरात के पास आपको मिलेगा दमन और दीव, और इसके अलावा जो पौंडीचेरी है इसके कुछ हिस्से आपको मिलेंगे तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और केरल में। तो कुल मिलाकर के अगर आपसे पूछा जाता है कि भारत में जो हमारे राज्य हैं जिनकी सीमाएँ लगती हैं सीधे समुद्र से, तो उनकी संख्या है तेरह, जिनमें से नौ हमारे मुख्य भूमि पर हैं और नौ हमारे मुख्य राज्य हैं, उसके अलावा चार केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो अब हम लोग आगे चलते हैं और कुछ अन्य फैक्ट के बारे में जान लेते हैं। जैसे कि भारत के तटरेखा के बारे में हमने बात की तो इसकी लंबाई है पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर। इसके बाद में भारत में कुल मिलाकर कर तेरह बड़े बंदरगाह हैं और इसके अलावा दो सौ छोटे बंदरगाह हैं। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, हो सकता है आपसे पूछा जाए बड़े बंदरगाहों की संख्या सर्वाधिक कहाँ पर है, ये आपके हैं महाराष्ट्र में। बड़े बंदरगाह सर्वाधिक कहाँ पर हैं, तमिलनाडु में, इनकी संख्या है तीन। जो हमने तेरह बड़े बंदरगाहों के बारे में बात की उन तेरह बड़े बंदरगाहों में सर्वाधिक है तमिलनाडु के पास तीन, और अगर जो हमने बात की है दो सौ छोटे बंदरगाहों की, इनमें से सर्वाधिक है महाराष्ट्र में अड़तालीस। तो ये आपको याद रखना हो सकता है कि आपसे पूछा जाए कि सर्वाधिक बड़े बंदरगाह कहाँ हैं या सर्वाधिक छोटे बंदरगाह कहाँ पर हैं। भारत में अगर हम लोग बात करते हैं आयात निर्यात की, तो आपको पता होगा कि यह बहुत ही पुराने समय से चला हुआ आ रहा है। जैसे कि वास्को डी गामा सबसे पहली बार चौदह सौ उन्नीस में जब कालीकट के तट पर पहुंचा था, तो उस समय से हमारे यहाँ पर जो समुद्री यातायात है वह प्रारंभ हो चुका था, यानी कि परिवहन समुद्रों के माध्यम से प्रारंभ हो चुका था। उसके बाद में जब ब्रिटिश हमारे यहाँ राज करने लगे तो अट्ठारह सौ चौवन में British India steam navigation company की स्थापना की गई और इसी के साथ भारत में जहाज रानी परिवहन की शुरुआत की गई थी। तो यहाँ तक हमने जाना। अब चलते हैं हम लोग और एक एक करके सारे राज्यों में जो बड़े बंदरगाह हैं उनके बारे में बात करते हैं, क्योंकि सर्वाधिक प्रश्न जो पूछे जाते हैं वह बड़े बंदरगाहों से पूछे जाते हैं। शुरुआत हम लोग करेंगे गुजरात से। गुजरात में जो ये बीच का आपको हिस्सा दिखाई दे रहा है, यहाँ पर हमारा एक बंदरगाह है और इस बंदरगाह का नाम है कांडला। इसे कहीं-कहीं कंडला भी लिखा जाता है और कहीं-कहीं कांडला भी लिखा जाता है। तो याद रखिएगा जो कांडला बंदरगाह है यह हमारा कहाँ पर है, गुजरात में, और यह एक प्राकृतिक बंदरगाह है।
कांडला की बात करें तो हाल ही में इसके नाम में परिवर्तन किया गया है। जैसा कि आपको पता होगा कि हमारे देश में इस समय नाम को बदलने का रिवाज चल रहा है, तो उसी के तहत इसका नाम बदल करके दीनदयाल बंदरगाह कर दिया गया है, यानी कि पंडित दीनदयाल के नाम पे इस बंदरगाह का नाम कर दिया गया है। गुजरात के बाद में अब हम आएंगे नीचे इससे सटा हुआ महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में मुख्य रूप से हमारे दो बंदरगाह हैं। पहला तो हमारा हो गया मुंबई, जो कि एक प्राकृतिक बंदरगाह है, और इसी के बगल में हमारा एक और बंदरगाह है जिसका नाम है न्याहा सेवा। इसे जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह भी कहते हैं। तो आपको याद रखना है न्याहा सेवा या जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह, जो कि मुंबई बंदरगाह का एक सहायक बंदरगाह है। क्या होता है कि मुंबई हमारे देश का सबसे बड़ा बंदरगाह है, सबसे बड़ा बंदरगाह है प्राकृतिक। तो यहाँ पर जो हमारे सामान आते हैं उनकी जो भार होती है उसको कम करने के लिए इसी के समीप में न्याहा सेवा बंदरगाह को डेवलप किया गया। तो याद रखना है आपको, महाराष्ट्र में दो हमारे हैं, मुंबई और न्याहा सेवा। उसके बाद में नीचे आप आएंगे गोवा में, तो गोवा में आपको एक बंदरगाह मिलेगा जिसका नाम है हमारे मरमू गोवा। तो मरमू गोवा बंदरगाह कहाँ पर है? ये आपके गोवा में है। गोवा के बाद में नीचे हमारा हुआ कर्नाटक। तो कर्नाटक में हमारा एक प्रमुख बंदरगाह है जिसे हम लोग कहते हैं न्यू मंगलोर बंदरगाह। कर्नाटक में एक बंदरगाह जिसका नाम है न्यू मंगलोर बंदरगाह। उसके बाद में आप आएंगे केरल में, तो केरल में हमारा एक बंदरगाह है जिसे हम लोग कहते हैं कोचीन बंदरगाह। क्या नाम है इसका? कोचीन बंदरगाह, जो कि कहाँ पर है? केरल में। केरल के बाद में ऊपर आप चलेंगे तो यहाँ पर हमारा है तमिलनाडु। तमिलनाडु में जैसा कि मैंने आपको बताया सबसे ज़्यादा बड़े बंदरगाह हैं, इनमें से हमारा सबसे पहला है जिसका नाम है तूतीकोरिन बंदरगाह, और इसका भी नाम बदल करके बीओ चिदम्बरम बंदरगाह कर दिया गया है। तो चलिए आपके लिए एक प्रश्न है, आपको बताना है कि ये बीओ चिदम्बरम कौन थे जिनके नाम पर इस बंदरगाह का नाम बदला गया है। उसके बाद में इसके हम थोड़ा सा ऊपर चलेंगे तो यहाँ पर आपको एक बंदरगाह मिलेगा जिसका नाम है चेन्नई बंदरगाह। चेन्नई बंदरगाह लगभग आप कह सकते हैं कि आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर है, और इसी चेन्नई का एक सहायक बंदरगाह है जिसे हम लोग कहते हैं एन्नौर बंदरगाह। क्या नाम है इसका? एन्नौर पोर्ट या एन्नौर हार्बर, जो कि चेन्नई का एक सहायक बंदरगाह है और यह तमिलनाडु में है। तो ये तीनों हमारे हो गए तमिलनाडु में। चेन्नई के बारे में आपको याद रखना है कि ये हमारे भारत का सबसे बड़ा कृत्रिम बंदरगाह है। अभी मैं जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है उनके बारे में आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। अभी हम लोग मैप में थोड़ा सा लोकेशन देख रहे हैं। इसके बाद में अब हम चलेंगे आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश में हमारा एक प्रमुख बंदरगाह है जिसका नाम है विशाखापट्टनम। क्या नाम है इसका? विशाखापट्टनम बंदरगाह। उसके बाद में उड़ीसा में, उड़ीसा में भी हमारा एक ही बंदरगाह है जिसे हम लोग कहते हैं पाराद्वीप बंदरगाह। क्या नाम है इसका? पाराद्वीप बंदरगाह। और सबसे ऊपर जब आप चलेंगे तो यहाँ पर है पश्चिम बंगाल, और पश्चिम बंगाल में तट के पास में है हुगली बंदरगाह। कौन सा? हुगली बंदरगाह। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है हुगली भी है, और इसी से हमारा थोड़ा सा आगे जाने पर आपको मिलेगा कलकत्ता। तो कलकत्ता हमारा अंदर की तरफ है, हुगली आपको जो गंगा नदी हमारी आती है जिसे हम लोग हुगली कहते हैं पश्चिम बंगाल में, उसी के बिल्कुल एकदम मुहाने पे स्थित है। तो यहाँ पर हमारा है हल्दिया। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर बारह को देखा और एक जो हमारा है वह आपको देखने को मिलेगा पोर्ट ब्लेयर पर। पोर्ट ब्लेयर जो कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की राजधानी है। तो इस तरीके से आपने देखा कि छह बंदरगाह आपको दिखेंगे पश्चिम की तरफ और यहीं पर आपको छह बंदरगाह किधर दिखेंगे पूरब की तरफ और एक आपको दिखेगा अंडमान की तरफ। तो ये सारे हमारे हो गए बड़े बंदरगाह। अब हम लोग आगे चलते हैं और कुछ अन्य छोटे बंदरगाहों के बारे में भी जान लेते हैं। तो आइए उनको भी समझ लें। सबसे पहले हम लोग चलेंगे गुजरात में। गुजरात में हमारा जो कांडला था उसके पश्चिम में एक बंदरगाह है और इस बंदरगाह का नाम है मांडवी बंदरगाह। क्या नाम है इसका? मांडवी बंदरगाह। पुनः अब हम लोग नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर हमारा एक बंदरगाह है और इस बंदर का नाम है ओखा। देखिए आप में से कई सारे लोगों के ये भी कमेंट आते हैं कि इसके बारे में कोई ट्रिक बताइए। देखिए होता क्या है, जब आप मैप के जरिए चीज़ों को समझने का प्रयास करेंगे और एक इमेज को बनाने का प्रयास करेंगे अपने माइंड में, क्या होगा, एक बार में आपको नहीं समझ में आएगा, एक बार में आप नहीं याद कर पाएंगे। एक ट्रिक होती है याद करने के लिए, आई ट्रिपल वन टेक्निक। आप में से बहुत सारे लोगों को पता होगा या जिनको नहीं पता है वह लोग सर्च करके देख सकते हैं आई ट्रिपल वन टेक्निक के बारे में। और अगर आप उस टेक्निक को फॉलो करेंगे तो यह वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा मदद करेगी और आप आसानी से चीज़ों को याद कर पाएंगे। तो इसीलिए कोशिश यही करिए कि आई ट्रिपल वन टेक्निक को फॉलो करें, वीडियो को एक बार देखें, उसके बाद में अगली बार टू एक्स स्पीड पे आप लोग दोबारा इसे देख सकते हैं और पुनः जो आपको पीडीएफ मिलती है उसको भी आप समय-समय पर देखते रहें। तो इस तरीके से आप इनको याद कर सकते हैं। गुजरात के ओखा बंदरगाह के ठीक नीचे आपको एक बंदरगाह मिलेगा जिसका नाम है द्वारका बंदरगाह। क्या नाम है इसका? द्वारका बंदरगाह। और यही द्वारका के हमारे पूर्व में स्थित है पोरबंदर। पोरबंदर जहां पर गांधी जी का जन्म हुआ था, तो याद रखना है वो भी एक बंदरगाह है। और गुजरात में एक हमारा आखिरी बंदरगाह है जिसे हम लोग कहते हैं भावनगर बंदरगाह। तो इस तरह से आपने देखा गुजरात में आपको चार बंदरगाह देखने को मिले, मांडवी, ओखा, द्वारका और भावनगर। पुनः अब हम लोग आएंगे महाराष्ट्र में। तो महाराष्ट्र में आपको एक बंदरगाह के बारे में बात करनी है जिसका नाम है रत्नागिरी। क्या नाम है इसका? रत्नागिरी। फिर हमारा हो गया गोवा। तो गोवा में एक पणजी भी है जो कि छोटा सा बंदरगाह है, तो उसको भी आप याद रख सकते हैं। फिर हमारा हुआ कर्नाटक। तो कर्नाटक में हमें केवल एक बंदरगाह के बारे में बात करनी है जिसका नाम है कारवाड़ बंदरगाह। क्या नाम है इसका? कारवाड़ बंदरगाह। कर्नाटक के बाद में आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा केरल। कौन सा? केरल। केरल में कुछ हमारे ज़्यादा बंदरगाह हैं, आइए इनको देख लेते हैं। जैसे कि हमारा एक हो गया कनानूर बंदरगाह। कौन सा? कनानूर बंदरगाह। कनानूर के आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर हमारा एक जिला है केरल का जिसे हम लोग कहते हैं कोचिकोड। कौन सा? कोचिकोड जिला। और यहाँ पर हमारा एक बंदरगाह स्थित है कालीकट तट, जिस पे वास्को डी गामा सबसे पहली बार उतरा था, वह यही कोचिकोड तट है। तो आपको याद रखना है जो हमारा कोचिकोड है, कोचिकोड पर ही सबसे पहले वास्को डी गामा आकर के उतरा था और यही हमारा कालीकट तट है।
कोझिकोड के आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर हमें एक और बंदरगाह मिलेगा जिसे हम कहते हैं क्विलोन बंदरगाह। कौन सा नाम है इसका? क्विलोन बंदरगाह। और ये आपका कहाँ पर है? केरल में। पुनः आप सबसे नीचे जब पहुंच जाएंगे तो यहाँ पर एक बंदरगाह केरल में ही आपको मिलेगा जिसे एलेप्पी या अलेप्पी बंदरगाह भी कहते हैं। तो हमने पश्चिमी तट के जो प्रमुख छोटे बंदरगाह थे उनके बारे में बात की। याद रखिएगा, हमें सभी बंदरगाह के बारे में नहीं पढ़ना है। 200 छोटे बंदरगाह हैं तो हम 200 को ना तो पढ़ सकते हैं ना ही याद कर सकते हैं। तो जो प्रमुख हैं या जिनसे प्रश्न पूछे गए हैं केवल हम उन्हीं को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। फिर आप लोग अब चलेंगे तमिलनाडु में। तो तमिलनाडु में हमारा एक यहाँ पर छोटा सा बंदरगाह है जिसे हम लोग कहते हैं तोंडी बंदरगाह। क्या नाम है इसका? तोंडी बंदरगाह। इसके ऊपर हम लोग चलेंगे तो यहाँ पर आपको एक बंदरगाह मिलेगा जिसे हम कहते हैं नागपट्टनम बंदरगाह। क्या नाम है इसका? नागपट्टनम बंदरगाह। और इसके थोड़ा सा और ऊपर आप चलेंगे तो यहाँ पर हमारा है एक कराई, कराईकल बंदरगाह। याद रखना है यहाँ पर जो आपका यह कराईकल बंदरगाह है यह हमारा पौंडीचेरी में आता है, ना कि तमिलनाडु। कराईकल एक जिला है, पौंडीचेरी में चार जिले हैं, माहे, यनम, पौंडीचेरी और कराईकल। तो कराईकल हमारा आता है पौंडीचेरी में, तो गलत मत करिएगा, ये आपका तमिलनाडु में नहीं है। अब हम लोग चलेंगे आंध्र प्रदेश में। तो आंध्र प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर आपको एक बंदरगाह देखने को मिलेगा जिसे हम लोग कहते हैं मछलीपट्टनम। क्या कहते हैं इसे? मछलीपट्टनम। आंध्र प्रदेश में के बाद अब हम लोग चलेंगे उड़ीसा में। उड़ीसा में भी आपको एक बंदरगाह देखने को मिलेगा जिसे हम लोग कहते हैं गोपालपुर बंदरगाह। कौन सा? गोपालपुर बंदरगाह। और फिर ऊपर हमारा हो गया पश्चिम बंगाल। तो पश्चिम बंगाल में एक हमारा बंदरगाह है जिसे हम कहते हैं हल्दिया। तो इसके बारे में हमने बात कर ही ली थी। हल्दिया आप कह सकते हैं या इसे कोलकाता बंदरगाह भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने जितने भी छोटे बड़े बंदरगाह हैं उनकी लोकेशन कहाँ पर है, कौन से राज्य में स्थित है, इसके बारे में मैंने आपको क्लियर कट इमेज के माध्यम से बताने का प्रयास किया और काफ़ी अच्छे से मैंने कोशिश की कि मैं आपको विजुअल के जरिए अच्छे से यह स्पष्ट करवा सकूं कि लोकेशन इनकी कहां पर है। जैसा कि मैंने आपको इमेज में दिखाया है, एग्जैक्ट आपको लोकेशन उसी के आसपास मिलेगी। मैंने कोशिश की है कि आपको 100% जो लोकेशन है उसी के आसपास दिखा सकूं। तो यहाँ तक हमने सारी लोकेशन को देख लिया है। अब कुछ और महत्वपूर्ण तथ्य हैं जिनसे आपकी परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आइए उनको भी डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि अगर आपसे पूछा जाता है कि भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है, तो आपका उत्तर होगा मुंबई। मुंबई हमारे भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह है। इसके बाद में सर्वाधिक व्यापार किस बंदरगाह से होता है, यानी कि आयात निर्यात मैक्सिमम कहाँ से होता है, तो यह भी आपके मुंबई बंदरगाह से ही होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे बड़ा कृत्रिम बंदरगाह कौन सा है, तो ये हमारा है नेहा सेवा। क्या नाम है? नेहा सेवा या जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह। अब यहाँ पर सबसे बड़े कृत्रिम बंदरगाह के बारे में चेन्नई भी कहीं पर लिखा था, तो थोड़ा सा यहाँ पर मुझे कंफ्यूजन है, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा जिससे मैं पीडीएफ में इसको करेक्ट कर सकूँ कि सबसे बड़ा कृत्रिम बंदरगाह नेवा सेवा है या इसके अलावा चेन्नई है।
शायद चेन्नई होगा, लेकिन मैं यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, तो इसीलिए आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगला हमारा है कि सबसे ज़्यादा सामानों की आपूर्ति वाला बंदरगाह कहाँ है? इसे हम लोग आयात बंदरगाह भी कहते हैं। तो हम लोगों ने बात की थी कांडला बंदरगाह, जो कि कहाँ था? गुजरात में। और इस बंदरगाह में सर्वाधिक चीज़ों को आयात किया जाता है। क्या किया जाता है? यानी कि बाहर से चीज़ें यहाँ पर मंगाई जाती है और यहीं से पूरे हमारे उत्तर भारत में सप्लाई होती है। तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है कि आयात बंदरगाह या सबसे ज़्यादा सामानों की आपूर्ति वाला जो बंदरगाह है वह हमारा है कांडला बंदरगाह। इसके बाद में जो पारादीप है उड़ीसा में, इस बंदरगाह से जो जापान को लौह अयस्क का निर्यात किया जाता है वह इसी पारादीप बंदरगाह से किया जाता है, क्योंकि झारखंड और उड़ीसा में सर्वाधिक लौह अयस्क मिलते हैं। खनिजों वाले वीडियो में हम लोग इसको डिटेल में देखेंगे। तो वहाँ से जो लौह अयस्क मिलता है वह भेजा जाता है जापान में पारादीप बंदरगाह से। अगला पॉइंट है कि जो सबसे गहरा बंदरगाह है वह हमारा कौन सा है? विशाखापट्टनम। कौन सा है? विशाखापट्टनम सबसे गहरा बंदरगाह है। इसके अलावा देश का पहला कंप्यूटराइज बंदरगाह यह हमारा है एन्नौर। कौन सा? तमिलनाडु में कंप्यूटराइज बंदरगाह है एन्नौर। और जो हमारा न्हावा सेवा बंदरगाह है यह मशीनीकृत, सबसे पहले मशीनीकृत बंदरगाह न्हावा सेवा या जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह है। इसके अलावा देश का सबसे पुराना बंदरगाह चेन्नई है और चेन्नई एक कृत्रिम बंदरगाह है। तो आपको ये भी याद रखना है, चेन्नई एक कृत्रिम बंदरगाह है और भारत के सबसे बड़े बंदरगाहों में यह मुंबई के बाद दूसरे नंबर पर है। कृत्रिम बंदरगाह में यह पहले नंबर पर है और सबसे बड़े बंदरगाहों की श्रेणी में यह दूसरे नंबर पर है। इसके अलावा एक चीज़ और याद रखिएगा, सबसे बड़ा पोत प्रांगण कहाँ पर है? तो ये हमारा कोच्चि में है, केरल में। पोत प्रांगण का मतलब क्या होता है कि यहाँ पर हमारी बड़ी-बड़ी जहाज़ें आती हैं, उनकी मरम्मत यहाँ पर की जाती है। तो ये सबसे बड़ा आपको देखने को मिलेगा कोच्चि में, यानी कि केरल में। तो इस तरीके से हमने सारे बंदरगाहों की लोकेशन देखी, हमने मैप के जरिए समझा कि उनकी एग्जैक्ट लोकेशन कहाँ पर स्थित है, महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में डिस्कस किया। यहाँ पर आपके लिए प्रश्न है कि आप इसको थोड़ा सा कंफर्म करिएगा कि सबसे बड़ा कृत्रिम बंदरगाह न्हावा सेवा है या चेन्नई है। तो कमेंट सेक्शन में मैं आपके उत्तर का इंतजार करूंगा। आपने इस वीडियो को समय दिया उसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for listening. जय हिंद, जय भारत। पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।